गुड मॉर्निंग ओल उफ यू तो आज सुबे सुबे मुझे नाश्ते में कुछ अच्छा खाने की क्रेविंग हो रही थी लेकिन बनाने का थोड़ा सा आलाज आ रहा था तो मैंने सोचा कि चलो कुछ ऐसा बनाते हैं कि फटा फट से भी बन जाए और खाने में टेस्टी भी लगे तो चलो आज बनाते हैं नाइलोन खमर्ण ये फटा फट से भी बन जाते हैं और खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं तो चलो फटा फट से रेसिपी स्टार्ट करते हैं तो नाइलोन खबन बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए एक बाउल, उसके अंदर मैंने ले लिया है एक कप पानी, तीन टेबल स्पून चीनी, एक टीस्पून सिट्रिक एसिड, इसे निम्बू का सत या फिन निम्बू का फूल भी बोलते हैं, तो यहाँ पे एक से मिक्स कर लेंगे, जब तक की सब कुछ अच्छे से गुल न जाए, तो यह रेखे, सब कुछ अच्छे से गुल गया है, और अब इसके अंदर डालेंगे बेसन, यहाँ पर मैं बेसन गर पे बनाती हूँ, तो मैंने डिब्बा बरके उसे बना लिया था, चने की डाल को द में दो कब बेसन लेना है, यानि चने का आटा, अगर आप घर पे नहीं बनाते हो, तो मार्केट वाला भी ले सकते हो, उससे भी रिजल बहुत ही बढ़िया आता है, तो चलिए अब सब कुछ अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, तो यहाँ पर मैंने आपको जो मेजरमेंट बत देना बहुत ही ज़रूरी है, तब तक हम आगे की तेयरी कर लेते हैं, तो खमन को हमें स्टीन करना है, तो अगर आपके पास स्टीमर है तो वो ले लीजिए, अगर नहीं है तो इस तरह की एक कड़ाई ले ली हैं, और उसके अंदर डाल देना है तीन से चार ग्लस पानी, और इसके अंदर रख देना है एक स्टैंड, तकन लगा के लो फ्लेम पे हमें पानी को बॉल करने के लिए छोड़ देना है, अब हमें चाहिए इस तरह का एक तीन जो थोड़ा सा डीप हो, अगर आपके पास इस तरह का तीन नहीं है, तो आप ठाली भी ले सकते हो, तो यह अब हमारा बैटर भी एकदम रेडी है, और अब इसके अंदर डालेंगे एक टीस्पून बेकिंग सोड़ा यानि खाने वाला सोड़ा और एक टेबल स्पून पानी, और एकदम हलके हातों से इसे मिक्स कर लेना है, बिलकुल भी प्रेशन नहीं देंगे, एकदम हलके हातों से धीरे धीरे इसे मिक्स कर लेंगे, तो ये देखिए हमारा बैटर फूलने लगा है, तो इस तरह 20 से 25 सेकेंड हमें इसे मिक्स करना है, एकदम हलके हातों से, जब तक कि सबको चच्चे से मिक्स ना हो जाए, तो चलिए अब हमारा मिक्षर एकदम रेडी है, तो आप पारी में सारा बैटर न डाले, दो बर्तर में डिवाइड कर ले, क्योंकि बर्तर के ओपर थोड़ी सी जगा रहनी चाहिए, क्योंकि खमन को फुलने के लिए जगा चाहिए होगी, तो इस तरह थोड़ी सी जगा रहे, उतना बैटर हम डालेंगे, अब इसे एक दो बार टै चाको डालके चेक कर लेंगे चाको एकदम क्लीन निकल रहा है तो समझ लेना है हमारा खमण एकदम रेड़ी है इसे हम तूरंद नहीं निकालेंगे क्योंकि तूरंद निकलने जाएंगे तो पूरा खमण नहीं निकलेगा चिपक जाएगा तीन के अंदर तो इसे 10-15 मिट हम खमण बनके रेड़ी हुआ है अब इसे स्क्वैर पिसस में कट कर लेंगे तो यह देखिए करते समये आपको दीख रहा होगा कि कितना स्पॉंजी हमारा खमण निकलना है तो चले इसे पिसस में मैंने कट कर लिया है इसके पिसस सोड़े से बड़े ही होते हैं तो हम इसे ब और अब डॉल्प कर देंगी एक कप पानी एक टेबल स्पून नमक और 2 टेबल स्पून चीनी और इंस सब को अच्छे से मिक्स कर लेना है चीनी अच्छे से घुल जाए तब तक इसे हम पकाएंगे चीनी घुल गई अब गैसरी को हमें off कर देना है अब इस तड़की को हम थोड़ा थंडा होने देंगे थोड़ा सा warm होने देंगे 2-3 मिनिट हम उसे थंडा करने देंगे और फिर उसके डाल देंगे खमन के उपर यह दिखे हमारे nylon खमन बनके ready है दिख रहे हैं एकदम market जैसे तो आपको आज के रेसिपी कैसी लगी प्लीज कमेंट करके ज़रूर बताना मिलते हैं जल्दी नेक्स रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाई जैसी क्रेशन